और यूपी की नौ सीटों पर उपचुनाव में congress को दो सीटें देने वाली samajwadi party अब गठबंधन की सभी नौ सीटों पर चुनाव लड़ेगी।
उसने अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान भी कर दिया है। इंडिया गठबंधन के तहत congress अब samajwadi party के लिए सिर्फ प्रचार करेगी।
congress ने अपने किसी कैंडिडेट को उपचुनाव में नहीं उतारा है, तो क्या हरियाणा वाला फॉर्मूला एस पी ने अब congress को समझा दिया है?
क्या एस पी के सामने congress ने सरेंडर कर दिया है?
दो लड़कों की जोड़ी अब यूपी में मिलकर उपचुनाव का दंगल तो लड़ेगी, लेकिन सियासी मैदान में राहुल के लड़ाके नहीं होंगे, बल्कि सभी नौ सीटों पर अखिलेश के उम्मीदवार चुनावी ताल ठोकेंगे। congress विधानसभा उपचुनाव में अपने प्रत्याशी नहीं उतारेगी। इंडिया गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी एस पी के चुनाव निशान पर मैदान में उतरेंगे। इसकी जानकारी akhilesh yadav ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दी है। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा, बात सीट की नहीं जीत की है। इस रणनीति के तहत इंडिया गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी सभी नौ सीटों पर samajwadi party के चुनाव चिन्ह साइकिल के निशान पर चुनाव लड़ेंगे। congress और samajwadi party एक बड़ी जीत के लिए एकजुट होकर कंधे से कंधा मिलाकर साथ खड़े हैं। इंडिया गठबंधन इस उपचुनाव में जीत का एक नया अध्याय लिखने जा रहा है।
उत्तर प्रदेश congress कमेटी के सम्माननीय अध्यक्ष और वहां के सभी वरिष्ठ नेताओं के सुझाव अनुसार आदरणीय congress अध्यक्ष से सहमति लेकर हमने निर्णय लिया है कि उत्तर प्रदेश में congress पार्टी अपने उम्मीदवार नहीं उतारेगी एवं इंडिया गठबंधन के सभी उम्मीदवारों को एकजुटता के साथ, मजबूती के साथ उनकी विजय के लिए प्रयासरत रहेंगे।
सूत्रों की माने तो अखिलेश और राहुल की सहमति से ही यह रणनीति बनाई गई है। एस पी अध्यक्ष akhilesh yadav और congress नेता rahul gandhi के बीच फोन पर बात हुई थी। एस पी ने उपचुनाव में congress को गाजियाबाद और खैर सीट दी थी, लेकिन congress पांच सीटों पर लड़ने के लिए अड़ी हुई थी। हालांकि akhilesh yadav मंगलवार को congress को एक और सीट फूलपुर देने के लिए तैयार हो गए थे, लेकिन राहुल और अखिलेश की बात होने के बाद congress के सिंबल पर प्रत्याशी न उतारने का फैसला किया गया। उपचुनाव को लेकर बीजेपी ने अखिलेश पर तीखा हमला बोला है। बीजेपी ने कहा कि विपक्ष के गठबंधन में कोई भी नेता rahul gandhi को गंभीरता से नहीं लेता, इसलिए अखिलेश सभी सीटों पर samajwadi party के सिंबल पर लड़ने की बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ congress ने कहा कि सिंबल से ज्यादा चुनाव में जीत जरूरी है।
इंडिया गठबंधन नौ की नौ सीटों पर चुनाव लड़ रहा है।
सिंबल हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे लिए महत्वपूर्ण भारतीय जनता पार्टी के कुशासन का अंत है। हमारे लिए महत्वपूर्ण जो लोग बहराइच का दंगा करा रहे हैं उनका खात्मा जरूरी है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि कहीं ना कहीं देश में सुरक्षा हो, शांति हो, संविधान की रक्षा हो और देश में बहुदलीय लोकतंत्र सलामत रहे।
congress पार्टी, rahul gandhi, उनकी ट्रोल आर्मी और उनके प्रवक्ताओं को यह बता दिया कि rahul gandhi का राजनीतिक कद कितना छोटा है। पहले congress पार्टी को यह पता ही नहीं चला और akhilesh yadav जी ने छह सीट डिक्लेयर कर दी। फिर congress के समर्थित लोग, प्रवक्ता सब आए, बोले चार सीट तो हमारी है। उसके बाद जाकर उनको पता चला कि दो सीट ही उनको मिलेगी। congress के यूपी प्रेसिडेंट को इस बात के बारे में पता ही नहीं था। फिर congress पार्टी को लगा चलो उनको दो सीट मिलेगी, और अब akhilesh yadav ने बोल दिया कि भाई नौ सीट पे सिर्फ samajwadi party के सिंबल पे वो चुनाव लड़े जाएगा।
हरियाणा के विधानसभा चुनाव में congress और सपा के बीच सीटों को लेकर बात नहीं बनी थी। इस पर एसपी ने भी हरियाणा में अपने प्रत्याशी नहीं उतारे थे। ये तब अखिलेश और राहुल की बातचीत से ही संभव हो सका था।
हम सब लोग सहयोग हैं, एक दूसरे के सहयोगी हैं, सहयोग के साथ खड़े हैं और निश्चित तौर से हम जंगल राज को खत्म करना, बुलडोजर राज को खत्म करना और जो आपसी भाईचारे का इन्होंने एक पूरी तरीके से प्रदेश के अंदर जो तोड़फोड़ किया है उसका जवाब निश्चित तौर से congress पार्टी एकजुटता के साथ खड़ी।
अब हरियाणा की तर्ज पर ही यूपी में congress प्रत्याशी नहीं उतार रही है। न्यूज़ अठारह के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।